हेलो एवरीवन, प्रीवियस लेक्चर में हमने पढ़ा था नाइट्रोजन फिक्सेशन के बारे में और आज हमें उसी से रिलेटेड एक टॉपिक और पढ़ना है। भाई अगर हम डायरेक्टली इस टॉपिक पे आते, मतलब जो आज का टॉपिक है that is nitrogen cycle, अगर हम डायरेक्टली इस टॉपिक पे आते तो इट मे बी पॉसिबल कि आपको नहीं क्लियर होती चीजें, लेकिन जब हम नाइट्रोजन फिक्सेशन के बारे में पढ़ चुके हैं तो अब आपको Nitrogen Cycle बहुत ही अच्छे से क्लियर हो जाएगा, बिकॉज दोनों ही चीजें क्या है, रिलेटेड है। लेकिन हम इसको पढ़ने से पहले क्या करेंगे, एक छोटा सा क्विक रिवीजन करेंगे। So I Lavina Kumawat welcoming you all at Scoreshala. देखो क्विक रिवीजन करने से पहले सबसे पहले हमें ये पता हो कि हम नाइट्रोजन फिक्सेशन क्यों कर रहे हैं। भाई अगर पता होगा नाइट्रोजन फिक्सेशन क्यों कर रहे हो तो ऑटोमेटिकली चीजें क्लियर होती चली जाएंगी। तो प्रीवियस लेक्चर अगर आपने पढ़ा है तो आपको बहुत अच्छे से पता होगा कि नाइट्रोजन फिक्सेशन क्यों किया जाता है। जस्ट उसका एक छोटा सा क्विक रिविजन लेती हूँ मैं एक एग्जाम्पल के साथ में। आप मुझे सिर्फ इतना सा बता दे कि क्या आप इस मैगी को खाना पसंद करेंगे या इस मैगी को खाना पसंद करेंगे। मतलब अगर मैं आपके सामने ये दोनों मैगी रख दूं, भाई ये भी तो मैगी ही है, क्या प्रॉब्लम है इसमें? कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैगी ही तो है, क्या फर्क पड़ता है, दूसरे नूडल्स थोड़ी ना है, मैगी है, ठीक है, सबको पसंद होती है, तो ये मैगी भी तो खा सकते हैं ना। तो हर कोई, जब मैं दोनों चीजों को सामने रखती हूँ तो हमेशा यही क्यों उठाया जाता है? हर बार हर कोई पर्सन सिर्फ इसी को उठाता है, ऐसा क्यों? क्या आप भी यही उठाएंगे? बिल्कुल सही है कि मैम इसको तो बनाने में क्या करनी पड़ेगी, थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, दो मिनट लगाने पड़ेंगे हमें, लेकिन जब ये बनी बनाई हमारे सामने है तो हम दो मिनट क्यों वेस्ट करें? आई होप कि यही आंसर होगा डेफिनेटली। और सेकेंड थिंग, अगर मैं आपको बोल दूं कि आप एक ऐसी जगह पर हो जहां पर आपके पास में कोई गैस नहीं है, कोई आप आग नहीं लगा सकते, वहां पर अगर मैं आपको ये दोनों लाकर दूं कि भाई आप कौन सी चूज करोगे, आपको खाना और कहीं नहीं मिल रहा, अब बताओ क्या चूज करेंगे हम? तो डेफिनेट सी बात है तब भी हम इसे ही चूज करेंगे, बिकॉज ये क्या है, ये ऑलरेडी प्रिपेयर्ड है और हम इसे ले सकते हैं। बिकॉज ये प्रिपेयर्ड नहीं है और प्रिपेयर्ड करने का हमारे पास में कोई वे भी नहीं है, हम नहीं कर सकते, हम उस टाइम पे उस सिचुएशन में हम कैपेबल नहीं है कि हम इस मैगी को ले और बना ले। जनरल वे में तो फिर भी हम सोच सकते हैं कि चलो कोई बात नहीं, एक ने अगर ये ले लिया तो हम ये लेके और उससे काम चला लेते हैं, जाके खुद ही बना लेंगे, क्या फर्क पड़ेगा। लेकिन अगर ऐसी सिचुएशन में हो जहां पर आप बना नहीं सकते उसको, आप उसको नहीं बना सकते बिकॉज आपके पास गैस बर्नर नहीं है, आपके पास कोई गर्म पानी नहीं है, कुछ भी नहीं है आपके पास, कोई कंटेनर भी नहीं है, है तो सिर्फ ये, अब दोनों हाथों में पकड़ के सिर्फ इसको बैठ के तो हम खा नहीं सकते, फाइन। तो इसी के अकॉर्डिंग अब हमें किसको रिलेट करना है, नाइट्रोजन को रिलेट करना है। भाई नाइट्रोजन के अंदर, सॉरी एनवायरनमेंट के अंदर, नाइट्रोजन में एनवायरनमेंट नहीं हो सकता, एनवायरनमेंट के अंदर नाइट्रोजन प्रेजेंट है, फाइन, एनवायरनमेंट में नाइट्रोजन प्रेजेंट है और अठहत्तर परसेंट प्रेजेंट है, बहुत ही बड़ा अमाउंट है ये। लेकिन फिर भी हम उसको डायरेक्टली यूज नहीं कर सकते बिकॉज हमारे पास में उसको यूज करने की कैपेबिलिटी नहीं है, हमारे अंदर वो एबिलिटी नहीं है कि हम उसको यूज करके और उसको सिंथेसाइज करके हमारे लिए प्रोटीन फॉर्म कर दें। जैसे कि हमारे पास उस पर्टिकुलर सिचुएशन में एबिलिटी नहीं थी कि हम मैगी को ले और बना ले, हम मैगी को फिर हम खा ले, क्योंकि हमारे पास आग नहीं थी, हमारे पास गैस बर्नर नहीं था, गर्म पानी भी नहीं था, फाइन। वैसे ही अगर हम आपको बोले कि नाइट्रोजन को सिंथेसाइज करके नाइट्रोजन से आप प्रोटीन को प्रिपेयर करने वाली जो एबिलिटी है वो आप में नहीं है, यानी कि कोई भी ह्यूमन बॉडी में नहीं है, कोई भी एनिमल बॉडी में नहीं है। तो क्या करेगा वो नाइट्रोजन लेके, भले ही आसपास में कितनी ही पड़ी रहे, कोई फर्क नहीं पड़ता। दैट इज वाई हमें नाइट्रोजन फिक्सेशन की रिक्वायरमेंट थी, बिकॉज नाइट्रोजन रॉ मटेरियल में ऑलरेडी प्रेजेंट है। आसपास में नाइट्रोजन ऑलरेडी रॉ मटेरियल में बहुत ही ज्यादा अमाउंट में प्रेजेंट है, लेकिन फिर भी हम उसको यूटिलाइज नहीं कर सकते बिकॉज हम नाइट्रोजन से डायरेक्टली अमीनो एसिड और उससे प्रोटीन का सिंथेसाइज नहीं कर सकते। हमारे अंदर वो कैपेबिलिटी नहीं है, वो सिस्टम ही नहीं है हमारी बॉडी का कि हम उससे प्रोटीन सिंथेसाइज कर ले। भाई हम हमारा खाना खुद नहीं बना सकते तो हम प्रोटीन को कैसे सिंथेसाइज करेंगे? हम तो सारे ही न्यूट्रिएंट्स के लिए प्लांट बॉडी पर डिपेंडेंट रहते हैं, चाहे वो कोई भी ह्यूमन बॉडी हो, चाहे एनिमल बॉडी हो, कोई अदर ऑर्गेनिज्म हो, हमेशा फूड के लिए हम डायरेक्टली और इनडायरेक्टली किसके ऊपर डिपेंडेंट होते हैं? प्लांट बॉडी के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। तो इसके लिए भी हम किस पे डिपेंडेंट होंगे? प्लांट बॉडी पे डिपेंडेंट होंगे। और प्लांट बॉडी को नाइट्रोजन कैसे मिल रहा था? तो जब नाइट्रोजन का फिक्सेशन किया जा रहा था, यानी कि एनवायरनमेंट से नाइट्रोजन को सॉइल के अंदर डाला जा रहा था, मिक्स किया जा रहा था, तभी नाइट्रोजन को यूटिलाइज किया जा रहा था प्लांट के थ्रू। तो एयर से सॉइल के अंदर नाइट्रोजन को फिक्स करना इज कॉल्ड नाइट्रोजन फिक्सेशन। कौन करता है ये? तो नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरियाज करते हैं। कुछ स्पेशल टाइप के बैक्टीरिया होते हैं जो क्या करते हैं, नाइट्रोजन को फिक्सेशन में, नाइट्रोजन फिक्सेशन में हेल्प करते हैं। दैट वाज राइजोबियम एंड एक और था ब्लू ग्रीन एल्गी भी था, कि दोनों ही क्या करेंगे, नाइट्रोजन को फिक्स करने का काम करेंगे। उसके अलावा एक और मेथड था दैट वाज लाइटनिंग, कि लाइटनिंग से भी क्या हो रहा था, नाइट्रोजन का फिक्सेशन हो रहा था। But now the question is कि ठीक है, नाइट्रोजन को फिक्स तो आपने कर लिया, ह्यूमन बॉडी ने, प्लांट बॉडी ने उसको यूटिलाइज भी कर लिया। भाई नाइट्रोजन जो था सॉइल में आया, सॉइल से किसने ले लिया, प्लांट बॉडी ने ले लिया, और प्लांट बॉडी से किसने लिया, एक एनिमल ने लिया, और उससे फिर दूसरे एनिमल के पास गया। मतलब सबको इनडायरेक्टली देखा जाए तो सबको क्या मिल गया, नाइट्रोजन मिल गया, नाइट्रोजन से बना हुआ प्रोटीन मिल गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अब नाइट्रोजन का यूटिलाइजेशन हो रखा है, हो गया है ऑलरेडी, तो अब नाइट्रोजन खत्म हो जानी चाहिए थी। वैसे तो एनवायरनमेंट के अंदर जितनी नाइट्रोजन है उतने ही ज्यादा प्लांट्स भी तो है। तो जब सॉइल के अंदर नाइट्रोजन जा रहा है कंटिन्यूअसली, एनवायरनमेंट से सॉइल के अंदर नाइट्रोजन जा रहा है, प्लांट बॉडी उसको यूज कर रही है, उसके बाद कोई एनिमल अगर उसको यूज कर रहा है तो फाइन, तो एनवायरनमेंट से तो एटलीस्ट नाइट्रोजन को खत्म हो जाना चाहिए था, लेकिन एनवायरनमेंट से नाइट्रोजन खत्म नहीं हुआ। अभी भी अगर हम देखें तो अभी भी एनवायरनमेंट के अंदर 78% नाइट्रोजन आपको मिल जाएगा। तो ऐसा क्यों हो रहा है? क्या कोई एक अलग से सिस्टम काम कर रहा है जिसकी वजह से फिर से एनवायरनमेंट के अंदर नाइट्रोजन रिप्लेनिश हो जाती है, या कोई हवा से आ रहा है, कोई ऊपर से कोई नाइट्रोजन की बरसात भी कर रहा है साथ साथ में, जैसे पानी की बरसात होती है वैसे क्या नाइट्रोजन की भी बारिश हो रही है जिसकी वजह से नाइट्रोजन एनवायरनमेंट के अंदर खत्म नहीं हो रहा है, वो अभी भी उसी क्वांटिटी के अंदर प्रेजेंट है। तो ऐसा कुछ नहीं है, वो हमारी ही वजह से प्रेजेंट है। मतलब अगर हमने उसको यूटिलाइज किया है तो हमारी ही बॉडी से फिर से क्या हो रहा है, एनवायरनमेंट के अंदर यानी एटमॉस्फेयर के अंदर कौन जा रहा है, नाइट्रोजन जा रहा है। अब यही तो है एक साइकिल।
भाई आपने क्या किया, नाइट्रोजन जो था एटमॉस्फेयर के अंदर, एयर के अंदर प्रेजेंट है। कोई भी एक ह्यूमन बॉडी ले लो, कोई भी एक प्लांट बॉडी ले लो, इन्होंने क्या किया, उसको यूज कर लिया लेकर। अब हो क्या रहा है, वापस इन्हीं से वापस से अगर ये जा रहा है एयर के अंदर तो क्या होगा, ये कंप्लीट साइकिल काम करेगा। इसी की वजह से नाइट्रोजन जो है वो खत्म नहीं हो रहा है, सिर्फ और सिर्फ एक इसी एक पॉइंट की वजह से नाइट्रोजन खत्म नहीं हो रहा है। फाइन। अब ये काम कैसे करता है, ये पूरा साइकिल है क्या, किस तरह से काम हो रहा है, कौन-कौन इसमें हेल्प करता है, ये सारी चीजें हमें पढ़नी है। और Nitrogen Cycle तो बहुत अच्छे से पढ़ना है, because जब आप हायर स्टैंडर्ड में जाओगे, चाहे आप नाइन्थ में देख लो, टेंथ में देख लो, या और आगे अगर देखोगे तो आपको बहुत सारे साइकिल्स मिलने वाले हैं। तो एटलीस्ट हम कुछ साइकिल तो क्लियर करके जाए। वाटर साइकिल तो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, हमें बहुत बार पढ़ाया गया है कि वाटर साइकिल क्या होता है, कैसे वाटर फिर से रिप्लेनिश हो जाता है। तो वैसे ही अब हम पढ़ेंगे Nitrogen Cycle के बारे में कि भाई नाइट्रोजन का फिक्सेशन तो हो गया था, अब नाइट्रोजन जो एयर के अंदर थी, एटमॉस्फेयर में जो नाइट्रोजन थी, उसका क्या हो गया था, फिक्सेशन हो गया था। किसने किया था, नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया ने किया था। ये जो नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है, इन्होंने क्या कर दिया था, नाइट्रोजन को फिक्स कर दिया था। कौन थे, तो राइजोबियम थे। कहाँ मिलते हैं, लेगुमिनस प्लांट्स की रूट्स के अंदर मिलते हैं। लेगुमिनस प्लांट की जो रूट्स होती है उसके अंदर क्या होता है, रूट नोड्यूल्स, और उसी के ऊपर क्या मिलते हैं, राइजोबियम मिलते हैं। और वो राइजोबियम क्या करते हैं, वो राइजोबियम नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है, तो नाइट्रोजन को एनवायरनमेंट से लेकर सॉइल में फिक्स करने का काम करते हैं। अब एक्चुअली होता क्या है, तो यहाँ पर नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया क्या करेंगे, एनवायरनमेंट से नाइट्रोजन को तो ले लेंगे और उससे क्या बना देंगे, अमोनिया बना देंगे। तो उस प्रोसेस को हम कहते हैं अमोनिफिकेशन। उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, अमोनिफिकेशन कहते हैं। तो फर्स्ट प्रोसेस देखो कौन सा हो गया, नाइट्रोजन फिक्सेशन तो हुआ ही, नाइट्रोजन फिक्सेशन तो हुआ ही है, और उसके बाद क्या होगा, अमोनिफिकेशन होगा। इसके बाद क्या हो रहा है, अमोनिफिकेशन हो रहा है। तो ये अमोनिफिकेशन क्या है, ये अमोनिफिकेशन का मतलब है कि नाइट्रोजन से हम क्या बना रहे हैं, अमोनिया बना रहे हैं। नाइट्रोजन से क्या बनेगा, अमोनिया बनेगा। कौन बनाएगा, नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया ही बनाएंगे। अमोनिया इन्होंने फॉर्म कर दिया। अब अमोनिया कहाँ है, सॉइल के अंदर प्रेजेंट है। नाइट्रोजन अपने एलिमेंटल फॉर्म में कभी भी यूजेबल फॉर्म में नहीं होता है, कभी भी इसकी एलिमेंटल फॉर्म यूजेबल फॉर्म नहीं हो सकती। दैट इज वाई हम क्या करते हैं, नाइट्रोजन के कंपाउंड्स बना रहे हैं। तो राइजोबियम ने, ब्लू ग्रीन एल्गी है, इन्होंने क्या किया, इससे बना लिया अमोनिया, और अमोनिया से क्या बनेगा, अमोनिया से उसके बाद होगा इसका नाइट्रिफिकेशन। अमोनिया का क्या होगा, नाइट्रिफिकेशन होगा, और नाइट्रिफिकेशन से क्या बनेगा, नाइट्राइट्स बनेंगे और नाइट्रेट बनेगा। अमोनिफिकेशन से क्या बना था, अमोनिया बना था, और अमोनिया के बाद होगा नाइट्रिफिकेशन, जो कौन करेगा, नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया करेंगे। देखो पहले तो कौन थे, नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया थे, उसके बाद क्या हो रहा है, उसके बाद नाइट्रीफाइंग बैक्टीरियाज है, नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया है। अब ये नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया क्या कर रहे हैं, नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया नाइट्रिफिकेशन का काम कर रहे हैं। नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया क्या कर रहे हैं, नाइट्रिफिकेशन का काम कर रहे हैं, ताकि उससे क्या बन जाए, नाइट्रिफिकेशन से क्या बनेगा, नाइट्राइट्स और नाइट्रेट बनेंगे, नाइट्राइट्स और नाइट्रेट बनेंगे। अब जो नाइट्रोजन है जो कि एलिमेंटल फॉर्म में नहीं है, अब वो अपने कंपाउंड्स में है। अब किस में है वो, अपने कंपाउंड्स में है। अपने कंपाउंड्स में है मतलब अ, अमोनिया है या फिर वो नाइट्राइट्स है, नाइट्रेट्स है, कुछ भी हो सकता है। तो ये तीनों चीजें अभी कहाँ है, सॉइल के अंदर प्रेजेंट है। ये तीनों चीजें अभी कहाँ है, सॉइल के अंदर प्रेजेंट है। हुआ क्या, सबसे पहले हुआ नाइट्रोजन फिक्सेशन, जिससे क्या बना, अमोनिया बना, यानी कि अमोनिफिकेशन भी हम कह सकते हैं। भाई नाइट्रोजन को सॉइल से, एयर से कहाँ लिया गया, सॉइल के अंदर लिया गया, यानी कि क्या हुआ, नाइट्रोजन फिक्सेशन हुआ। देन उसका क्या किया गया, उससे अमोनिया बनाया गया, यानी कि अमोनिफिकेशन हुआ। उसके बाद क्या हुआ, नाइट्रिफिकेशन, जो किसने किया, नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया ने किया। क्या बना उससे, उससे बना नाइट्राइट्स और नाइट्रेट बने। तो अब जो सॉइल के अंदर प्रेजेंट है वो एलिमेंटल फॉर्म की नाइट्रोजन नहीं है, वो नाइट्रोजन के क्या है, कंपाउंड्स है। चाहे वो अमोनिया है, चाहे नाइट्राइट है, चाहे नाइट्रेट है, वो अभी क्या है, वो अभी कंपाउंड्स है नाइट्रोजन के, वो अभी भी एलिमेंटल फॉर्म नहीं है नाइट्रोजन की। और ये हमेशा याद रखना है कि एलिमेंटल फॉर्म कभी भी यूज नहीं की जा सकती है। दैट इज वाई ये इतना लंबा चौड़ा प्रोसेस जो है हम पढ़ रहे हैं। सो नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया ने क्या किया, नाइट्रिफिकेशन किया और अमोनिया को किसमें कन्वर्ट कर दिया, नाइट्राइट्स और नाइट्रेट में कन्वर्ट कर दिया है। नाउ आफ्टर कन्वर्जन, अब सॉइल के अंदर इसके ये तीनों कंपाउंड्स प्रेजेंट है। नाउ प्लांट बॉडी इसको एब्जॉर्ब कर सकती है, तो अब ये क्या हो जाएंगे, वाटर में मिक्स तो है ही, घुले हुए है, डिसॉल्व है। वहां से प्लांट बॉडी अब क्या करेगी, इसको एब्जॉर्ब करेगी। अब प्लांट बॉडी ने इनको एब्जॉर्ब कर लिया तो प्लांट बॉडी को अब क्या मिल गया, नाइट्रोजन मिल गया। और इसी नाइट्रोजन को अब इससे क्या करेगी, वो सिंथेसाइज करेंगे। अब ये क्या करेंगे, इसको सिंथेसाइज करके अमीनो एसिड और प्रोटीन बनाएंगे। किसके लिए, खुद के लिए भी और हमारे लिए भी। फाइन, तो इतनी तो आई होप कि इतनी कहानी आपको समझ में आ गई है कि किस तरह से प्लांट को नाइट्रोजन मिल चुका है। अब वो भले नाइट्रोजन कंपाउंड्स की फॉर्म में ही क्यों नहीं मिला हो, तो उन्होंने क्या किया है, यहाँ से यूटिलाइज कर लिया प्लांट बॉडी को, पूरा का पूरा जो नाइट्रोजन था जितना उसको रिक्वायर्ड था वो मिल गया। अभी जो एक्स्ट्रा नाइट्रोजन है वो कहाँ है, वो अभी भी सॉइल के अंदर है। जो अभी भी ये जो एक्स्ट्रा कंपाउंड्स है, चाहे अमोनिया है, चाहे नाइट्राइट है, चाहे नाइट्रेट है, ये अभी भी कहाँ प्रेजेंट है, सॉइल के अंदर प्रेजेंट है। ऐसा नहीं कि पूरे के पूरे हमने यूटिलाइज कर लिए, नहीं, तो अभी भी जितनी रिक्वायर्ड थी उतना प्लांट ने ले लिया, उसके अलावा जो रिमेनिंग थे वो कहाँ है, अभी भी सॉइल के अंदर ही प्रेजेंट है। फाइन, इतनी चीज हमें क्लियर हो गई है कि भाई ये बन गया वो अच्छी बात है, आधे कहाँ पर है, सॉइल के अंदर है, आधे कहाँ है, प्लांट बॉडी के अंदर है। प्लांट बॉडी ने क्या किया, उसको यूटिलाइज करके अमीनो एसिड और उससे क्या बनाया, प्रोटीन बनाया। और उस प्रोटीन का यूज अभी कौन कर रहा है, तो उस प्रोटीन का यूज प्लांट बॉडी ने तो कर लिया, अब उसके जो जितने भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जितने भी उसके फ्रूट्स होते हैं, सीरियल्स होते हैं, उनका यूज कौन करता है, तो उनका यूज करते हैं हमारे living other living organism, चाहे वो ह्यूमन बॉडी हो गई है, हम भी ले सकते हैं, और अगर हम नहीं लेंगे तो और कौन ले सकता है, एनिमल्स ले सकते हैं, जो कि हर्बीवोर्स होते हैं वो इनको ले सकते हैं। फाइन। सो सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म को अब नाइट्रोजन मिल चुका है। नाउ द क्वेश्चन इसके फिर से एनवायरनमेंट में जाना चाहिए। भाई एनवायरनमेंट से नाइट्रोजन जो थी, एयर से जो नाइट्रोजन थी वो भी कहाँ है, सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म तक पहुंच चुकी है, उनके प्रोटीन का सिंथेसाइज हो चुका है, तो अब वो वापस कहाँ जाना चाहिए, फिर से एयर के अंदर जाना चाहिए। लेकिन ये कैसे जाएगा, यही तो क्वेश्चन है। दैट इज वाई तो हम Nitrogen Cycle पढ़ रहे हैं। अब ये जाएगा कैसे, तो देखो रिमेनिंग जो अमोनिया, नाइट्राइट और नाइट्रेट है वो कहाँ है, अभी सॉइल के अंदर है, ठीक है। बाकी सब कहाँ है, हमारे प्लांट के अंदर है, चाहे वो ह्यूमन बॉडी है चाहे एनिमल बॉडी है उनके अंदर है, मतलब लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब होगा क्या, होगा ये कि इसका फिर से डीनाइट्रिफिकेशन होगा। अभी तक तो क्या हो रहा था, नाइट्रोजन फिक्सेशन हो रहा था, अमोनिफिकेशन हो रहा था और नाइट्रिफिकेशन हो रहा था। अब क्या होगा, अब डीनाइट्रिफिकेशन होगा। अब क्या होगा, डीनाइट्रिफिकेशन होगा। डीनाइट्रिफिकेशन का मतलब है कि जिस तरह से ये कंपाउंड्स बनाए गए थे इसी का रिवर्स प्रोसेस ले ले हम। बनाया क्या गया था, यहां से लिया नाइट्रोजन, सॉइल में डाला, उससे बनाए गए ये कंपाउंड्स, और अब इन कंपाउंड्स का करना फिर से इनको रिवर्स करना है। रिवर्स करना है मतलब कंपाउंड्स को फिर से ब्रेक करना है, नाइट्रोजन को रिलीज कर, कर देना है एयर के अंदर। यही होगा। कंपाउंड्स को फिर से सेपरेट कर लो, सेपरेट करने के बाद जो नाइट्रोजन मिलेगी उस नाइट्रोजन को हम कहाँ भेज देंगे, फिर से एयर के अंदर भेज देंगे। अब कैसे भेजेंगे, तो यहाँ पर कुछ डीनाइट्रिफिकेशन बैक्टीरिया, डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया होते हैं, वो वर्क करते हैं, और वो डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया क्या करेंगे, ये डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया ये क्या करेंगे, ये जो इनका जो कंपाउंड्स है नाइट्रोजन के उनका डीनाइट्रिफिकेशन करेंगे, उनको फिर से डिकम्पोज करेंगे, फिर से इनको ब्रेक कर देंगे, और ब्रेक करके क्या करेंगे, इन कंपाउंड्स के सारे मॉलिक्यूल्स को सेपरेट करेंगे, और सेपरेट करते ही नाइट्रोजन भी सेपरेट हो जाएगी, और वही नाइट्रोजन कहाँ चली जाएगी, एयर के अंदर चली जाएगी। वही सेम नाइट्रोजन कहाँ गई, एयर के अंदर चली गई। अच्छा, अच्छी बात है ये तो, लेकिन यहाँ तो सॉइल के अंदर तो सिर्फ आधे ही कंपाउंड्स थे, आधे कंपाउंड्स तो प्लांट बॉडी ने यूटिलाइज कर लिए थे। भाई आधे कंपाउंड्स तो प्लांट बॉडी ने यूटिलाइज कर लिए, आधे ही कंपाउंड्स ऐसे थे जो कि अभी यहाँ पर प्रेजेंट है सॉइल के अंदर। यानी क्या नाइट्रोजन जितनी ली गई थी क्या उसका सिर्फ आधा ही गया है एनवायरनमेंट में? भाई अगर हंड्रेड परसेंट नाइट्रोजन अगर हमने ली थी तो क्या हमने फिफ्टी परसेंट तो किसने यूज कर ली, फिफ्टी परसेंट तो प्लांट बॉडी ने यूटिलाइज कर ली थी, इससे कि कुछ हमें मिल गई, कुछ उनके पास रह गई। अब जो रिमेनिंग फिफ्टी परसेंट थी वो अभी भी कहाँ है, वो अभी भी सॉइल के अंदर है। तो सॉइल वाली क्या थी, डीनाइट्रीफाई डीनाइट्रीफाइंग हो जाएगा, डीनाइट्रिफिकेशन बैक्टीरिया है, डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया है, वो क्या करेंगे, उसका डीनाइट्रिफिकेशन करेंगे और उससे फिर से जो नाइट्रोजन बनेगी, यानी उसको सेपरेट करने के बाद जो नाइट्रोजन बनी उसको क्या किया, एयर के अंदर रिलीज कर दिया। तो यानी फिफ्टी परसेंट नाइट्रोजन तो फिर से चली गई, बट अभी भी फिफ्टी परसेंट कम है।
तो उसके अकॉर्डिंग भी तो नाइट्रोजन कम हो जानी चाहिए थी एनवायरनमेंट के अंदर, भले ही खत्म ना हो लेकिन कम तो हो जानी चाहिए थी, बट स्टिल ये तो कम नहीं हुई। अब इसका क्या रीजन है? चलो फिफ्टी परसेंट तो मान लिया हमने क्या आ गई। इसका रीजन ये है कि जब प्लांट बॉडी है या एनिमल बॉडी है या कोई आ, कोई ह्यूमन बॉडी है या कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है, हमें ये बहुत अच्छे से पता है कि हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म का क्या होता है, डीकम्पोजिशन होता है। हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म का क्या होगा, डीकम्पोजिशन होगा। और डीकम्पोजिशन का मतलब क्या होता है, ब्रेक डाउन करना। ब्रेक डाउन करना क्या होगा, हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म का क्या होगा, डीकम्पोजिशन होगा। और इस डीकम्पोजिशन का मतलब क्या होता है, इसको कि ब्रेक डाउन करना। डीकम्पोजिशन का मतलब है कि ब्रेक डाउन करना, मतलब जो भी आइटम जिस मॉलिक्यूल से बना है मिलके उनको फिर से सेपरेट कर देना, सारे मॉलिक्यूल्स को सेपरेट कर देना। तो कोई भी जो डेड प्लांट्स, डेड एनिमल्स या डेड लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, कोई भी जो डेड लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं उनका क्या होता है, डीकम्पोजिशन होता है। डेड लिविंग ऑर्गेनिज्म का क्या होगा, डीकम्पोजिशन होगा। और जो डीकम्पोजिशन होगा वो कौन करेगा, वो डीकम्पोजर्स करेंगे। डीकम्पोजर्स क्या करेंगे, डीकम्पोजिशन करेंगे। और उससे क्या होगा, जितनी भी गैसेस होंगी वो सारी क्या होगी, एनवायरनमेंट में रिलीज हो जाएगी। तो उसी के अंदर क्या प्रेजेंट है, एन टू भी प्रेजेंट है, because protein तो हर एक बॉडी के अंदर प्रेजेंट है। और जब उसका फिर से ब्रेकडाउन होगा तो ब्रेकडाउन होकर वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा, प्रोटीन फिर से अमीनो एसिड में आ जाएगा। और अमीनो एसिड किस में आएगा, नाइट्रोजन में आ जाएगा। देखो हमने ये चीज पढ़ी है कि नाइट्रोजन से क्या बन रहा था, अमीनो एसिड बन रहा था। नाइट्रोजन से क्या बन रहा था, अमीनो एसिड बन रहा था, और उसके बाद बन रहा था इससे प्रोटीन। लेकिन अगर वही हम बोले कि इसका अपोजिट हो गया, इसका ब्रेकडाउन हो रहा है, तो नाइट्रोजन का, प्रोटीन का जब ब्रेकडाउन होगा तो अमीनो एसिड बनेगा, अमीनो एसिड का ब्रेकडाउन होगा तो नाइट्रोजन बनेगा। और जैसे ही हम बात करते हैं डिकम्पोजिशन की, चाहे वो कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हो, तो हमेशा उसका क्या हो जाएगा, डिकम्पोजिशन होके नाइट्रोजन रिलीज हो जाएगी एनवायरनमेंट में वापस से। तो क्या साइकिल क्लियर हुआ? बिल्कुल हुआ होगा। एयर से नाइट्रोजन लिविंग ऑर्गेनिज्म में गई और लिविंग ऑर्गेनिज्म से फिर से कहाँ जा रही है, एयर के अंदर जा रही है। तो क्या ये साइकिल क्लियर हुआ आपको? सो I hope कि आपको इतनी चीज तो अब क्लियर हो गई है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म कितना ज्यादा अच्छे से रोल प्ले करते हैं। अगर वो अमोनिफिकेशन कर रहे हैं, अगर वो नाइट्रोजन फिक्सेशन कर रहे हैं और अगर वो नाइट्रिफिकेशन कर रहे हैं, तो साथ ही साथ डीनाइट्रिफिकेशन भी कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ उसको लिए जा रहे हैं, लिए जा रहे हैं एनवायरनमेंट से, नहीं, उसको फिर से डीनाइट्रिफिकेशन भी कर रहे हैं उसका, जिससे कि क्या हो रहा है, अगर कोई चीज आई है तो वो फिर से जाएगी भी।
फाइन, सो आई होप कि आपको Nitrogen Cycle क्लियर हो गया है। अब इसका एक पॉइंट और रहता है जिसको भी हमें डिस्कस करना है, और वो पॉइंट क्या है उसको हम थोड़ा नेक्स्ट में देख लेते हैं। चलिए, वो पॉइंट क्या है, वो पॉइंट है कि जब लाइटनिंग होती है, हमने ये तो पढ़ा है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म के अलावा भी एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसकी वजह से नाइट्रोजन फिक्सेशन हो सकता है। तो ये कौन सा प्रोसेस है, थोड़ा सा हम इसको देख लेते हैं। ज्यादा ये हमारे डिटेल में नहीं है सिलेबस में, बट फिर भी थोड़ा सा हम देखते हैं ताकि हमें क्लियर हो जाए ये चीजें भी। तो देखो, जब लाइटनिंग का प्रोसेस होता है तो इस लाइटनिंग के प्रोसेस में क्या होता है, जो नाइट्रोजन का एलिमेंटल फॉर्म है, जो दोनों अपना बॉन्ड बना के, जो अपना फ्रेंडशिप बॉन्ड बना के रह रहे थे दोनों, उनको क्या किया जाता है, बिल्कुल सेपरेट कर दिया जाता है। फाइन। सो जब लाइटनिंग होगी तो हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर की वजह से ये N2 था, किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ये N में आ जाएगा और ये भी N में आ जाएगा। जब ये N अलग अलग है तो हमने क्या कहा था, दे आर नॉट स्टेबल. अभी ये एनवायरनमेंट के अंदर स्टेबल नहीं है, ये हमेशा यही चाहते हैं कि ये किसी ना किसी को दोस्त बना के रहे, वरना ये वहां सर्वाइव नहीं कर सकते। तो फिर से ये क्या करेंगे, अपने अपने दोस्त बनाएंगे, और जब इसके साथ में आएगा पानी, जब साथ में क्या मिल जाएगा, पानी मिल जाएगा, मतलब रेन वाटर मिलेगा, तो क्या बनेगा, एसिड बनेगा, यानी कि नाइट्रिक एसिड बन जाएगा। और उस नाइट्रिक एसिड से सॉइल में आते आते फिर उसके बाद क्या बनेगा, नाइट्राइट्स बनेंगे, नाइट्रेट बनेंगे, और उसके बाद फिर से क्या होगा, सॉइल के अंदर ये मिक्स हो जाएंगे। देखो बहुत सिंपल सी चीज है, छोटी सी चीज आपको याद रखने वाली है, डिटेल में नहीं जाना है। हमें सिर्फ ये याद रखना है कि जैसे ही लाइटनिंग होती है, उस लाइटनिंग की वजह से क्या हुआ, जो N2 था वो सेपरेट हो जाएगा, N2 स्प्लिट हो जाएगा, और जैसे ही N2 स्प्लिट होगा तो NN हो गया, स्टेबल नहीं है, ये हमेशा क्या चाहेगा कि मैं किसी के साथ में क्या करूं, कंपाउंड्स बनाऊं। तो ये अभी इसके पास में पानी नहीं है, रेन वाटर के बाद की बात है, एसिड वैसिड बाद की बात है। अभी क्या है, एनवायरनमेंट के अंदर है, तो एनवायरनमेंट में किससे बॉन्ड बनाएगा, ये बनाएगा ऑक्सीजन से। किससे बनाया इसने बॉन्ड, ऑक्सीजन से बनाया। ये जाके ऑक्सीजन से मिल गया कि ये नाइट्रोजन तो मेरे से मिल नहीं पा रहा है बिकॉज ऑफ लाइटनिंग, ये हमारा दुश्मन है जो हमें तोड़ रहा है, ठीक है, तो एक काम करो तुम मुझसे मिल जाओ, क्यों, क्योंकि मैं सर्वाइव नहीं कर पा रहा हूँ, मैं स्टेबल नहीं रह पा रहा हूँ। तो ये क्या करेगा, ऑक्सीजन के साथ में मिलेगा और ये क्या बनाएंगे, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बना देंगे, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड्स बनाएंगे, ठीक है। अब ये जो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड्स है ये क्या करेंगे, जब रेन वाटर होगी, भाई नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है, अभी ये एनवायरनमेंट में रह सकते हैं, बहुत आराम से रह रहे हैं, रह रहे थे, बट हुआ क्या, बारिश आई तो इनको एक और फ्रेंड मिला, और जब बारिश आई और एक और फ्रेंड मिला तो इनसे क्या बन गया, नाइट्रिक एसिड बन गया। इन्होंने क्या बना दिया, नाइट्रिक एसिड बना दिया इन्होंने। अब ये जो नाइट्रिक एसिड है HNO3, ये जो नाइट्रिक एसिड है ये कहाँ जाएगा, अब बारिश के साथ में मिक्स होके नाइट्रिक एसिड तो बन गया, कहाँ जाएगा, जमीन के अंदर ही तो आएगा, और तो कहीं नहीं जा सकता। तो जमीन के अंदर आ गया मतलब सॉइल के अंदर आ गया। सॉइल के अंदर क्या नाइट्रोजन एलिमेंटल फॉर्म में आई है, नहीं, वो किसकी किसके में आई है, वो कंपाउंड फॉर्म में आई है, वो नाइट्रोजन के कंपाउंड्स में आई है।
तो अब ये सॉइल के अंदर रह सकती है, और जब ये सॉइल के अंदर है तो क्या होगा, अगेन इसका नाइट्रिफिकेशन होगा। उस नाइट्रिफिकेशन से क्या बनेगा, नाइट्राइट्स, नाइट्रेट बनेंगे, प्लांट उसको यूटिलाइज कर लेंगे और उससे प्रोटीन सिंथेसाइज कर लेंगे। और जो रिमेनिंग होगा, रिमेनिंग वाले कहाँ जाएंगे, तो उनके लिए डीनाइट्रिफिकेशन बैक्टीरियाज भी है, डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया प्रेजेंट है, तो उनका क्या होगा, डीनाइट्रिफिकेशन होगा और फिर से जो नाइट्रोजन बचेगी वो कहाँ चली जाएगी, जो नाइट्रोजन बनी है सबको सेपरेट करने के बाद में कहाँ जाएगी, एनवायरनमेंट के अंदर चली जाएगी। सो आई होप कि आपको अब क्लियर हो गया है Nitrogen Cycle कि किस तरह से नाइट्रोजन को यूज किया जा रहा है और किस तरह से नाइट्रोजन को फिर से रिप्लेनिश भी किया जा रहा है, नाइट्रोजन को फिर से एयर के अंदर भेजा भी जा रहा है। अगर ये नहीं होता तो क्या होता, सिर्फ एक तरफ से आ रहा है, इनकमिंग है, आउटगोइंग नहीं है, और जब आउटगोइंग नहीं है तो क्या होगा, नाइट्रोजन की कमी हो जाएगी। सिर्फ लेते जाओ लेते जाओ लेते जाओ तो डिब्बा खाली होता है ना एक बार में, जब बिस्किट्स उसमें से लेते जाते हो खाली होता ही है, उसको फिर से भरना पड़ता है, जब तक मम्मी नहीं भरेगी तब तक वो खाली रहेगा। तो वैसे ही नाइट्रोजन को एयर में भरने के लिए कोई और नहीं आएगा, हमारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म ही है जो काम करेंगे और फिर से उसको क्या कर देंगे, रिप्लेनिश कर देंगे। फाइन, चल। सो आई होप कि आपको Nitrogen Cycle क्लियर हो गया है। और ये हमारे चैप्टर का लास्ट टॉपिक था। इसका मतलब है कि यहाँ पर हमारा चैप्टर खत्म होता है। देखो खुशी तो बहुत हो रही होगी कि अरे वाह एक और चैप्टर खत्म हुआ, मतलब हमने दो चैप्टर अच्छे से पढ़ लिए हैं, वेरी गुड, होनी भी चाहिए। लेकिन अभी हमारा सेकंड चैप्टर कंप्लीट नहीं हुआ है, सिर्फ थ्योरी कंप्लीट हुई है। अब हमें देखना है क्वेश्चन आंसर्स को भी। क्वेश्चन आंसर्स के बिना हमारा चैप्टर कैसे कंप्लीट हो सकता है? बहुत थोड़े से क्वेश्चन है जिनको कि हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे और उसके बाद आपका चैप्टर डेफिनेटली खत्म हो जाएगा। Thank you so much.